Center for Research on Energy and Clean Air ने अपनी एक नई रिसर्च के मुताबिक ये जानकारी दी है कि प्रदूक्शन की वजह से भारत में प्रती वस 8300 मौते हो सकती है इसके बाद चीन में 4200, बंगलादेश में 1200, इंडोनेसिया में 1100, वियतनाम में 580 और पाकिस्तान में 450 मौते हो सकती है अध्यन परियोरन संगटन मार्केट फोर्सेज द्वारा अप्रेल 2021 की जाज़ पर अधारित है जिसमें दिखाये गया है कि HSBC अपने परिसंपती प्रबंधर शाखा के माधियम से कोईला कमपनियों में स्वामित वड़कता है एक नई वेक्सीन केंडिडेट ने जनवरों में कोरोना वाइरस के वास्तविक स्वरूप और उसके कई वेरियंट्स को खत्म करने में सफलता पाई है इसकी जानकारी नेचर मैग्जीन में प्रकासित एक स्टडी में की गई है स्टडी में बताया गया है कि ये नई वेक्सीन कोरोना के यूग के दक्षिन अफरीका और ब्राजील वैरियंट्स को समाप्त करने में भी सफल दिखी है नई वेक्सीन की ये स्टडी बंदरों अच्चूहों पर की गई है देश के पश्चमी टट में इस सब्ता के अंत तक साल 2021 का पहला साइकलोन दस्तर दे सकता है पश्चमी भारत के मौसम विभार ने पुर्वी तटवलती अरब सागर के ऊपर तयार हो रहे संभावित साइकलोन को लेकर भरिश्वानी की है मौसम विभार के मुताबिक पूरी तरह से साइकलोन में परिवलतित होने के बाद इस दुफान का नाम टूकेटे होगा ये नाम मयानमार ने दिया है ये भी कहा गया है कि इसके प्रभाव से लक्षदीप के टटिये इलाकों के अलावा गोवा, करनाटक, केडल और महराष्ट में बारिस देखने को मिल सकती है परश्रिम बंगाल के विविन हिस्सों में मंगलवार दोपर बाद आये तुफान और भारी बारिस से आठ लोगों की मौत हो गई बारिस के कारण कोलकाता के कई लाकों में पानी भर गया, इस से शाम के व्यस्त समय में यातायाग बाधित हुआ अलीपूर में 102, दमदम में 96, शाल्ट लेक में 116 मिलिमीटर बारिस दर्ज की गई उत्तर प्रदेश के सोनकड़ा वन रिल डमडर कंज इस्तित कैमूल जंगल में आग की लपटे नजरा रही है यहां के कमपार्ट नमबर आठ में मंगलवार की सुभा से आग लगने से जंगल धू धू कर जल रहा है यहां अभी एक महीने पहले जंगल में लगी आग से हजारों पेड सहीत जंगली जानवर जल कर मड़ गये थे उसकी आग अभी बुझी भी नहीं थी कि दूसरी बात सोनकड़ा कमपार्ट नमबर आठ में आग लगने से कई मुल्यवान पेड पोधों के साथ जंगल में रह रहे जंगली जानवर को भी नुखसान हो रहा है तदकाल टीम भी ज़कर आग को बुझाने जाने की बात कही जा रही है लदाक में चीन से सटी वास्तविक नियंतर व्रेखा की सुरक्षा का जिम्मा सम्हालने वाली इंडो तिवितन बॉर्डर पुलिस पर्यावरन को बचाने के लिए भी मैदान में मौजूद है आईटी बीपी के जवाँ सीमा पर सुरक्षा बनाने के साथ साथ छेतर में निरंतन स्वक्षता अभ्यान भी चलाते हैं इस वक्त भी आईटी बीपी के अधिकारी और जवानों ने लटार की विश्व प्रसीद पैंगांग जील को साथ सुतरा रखने की कारेवाई कर रहे हैं जवानों ने जील के किनारों पर सफाई अव्यान चलाकर वहाँ एकत्र कई टन कच्रे को हटाया देव प्रयाग में मंगलबार देश शाम बादल फटने के बाद मुसालधार बारिस हुई है इतना ही नहीं बादल फटने के वज़ा से कई बिल्डिंग और दुकाने ठह गई बादल फटने से यहां भारी नुकसान हुआ है जिसके बाद आज मौसम विभाग ने उत्तराखंड में भारी से बहुत भारी बारिस का लार्ट जारी किया है मौसम विभाग ने उत्तरकाश्री, चमोली, रोत्र प्रयाग, पिथोडागर, पौरी, गर्वाल, बागेश्वर और नैनी ताल में मुसलधार बारिस की चिताओनी जारी किया है इन जिलों में मौसम विभाग ने आज और कल के लिए औरेंज जलार जारी किया है देश्वर में कोरोना का लहर विकाबू है स्वास्त मंत्राले के ओर से जारी ताजा आकडों की मुताबिक पिछली 24 घंटों में 3,48,421 नै कोरोना के सामने आए और इस दोरान 4,205 संक्रमितों की मौत हो गई हलाकि 3,55,338 लोग इस दोरान ठीक भी हुए है इसके साथ ही कुल कोरोना के केस बढ़कर 2,33,4,938 हो चुकी है वही कोरोना से ठीक हो चुके मरीजों की कुल संख्या 1,93,82,642 हो गई है कुल एक्टिब केस 37,4,099 है वही कोरोना से कुल मौतों की संख्या जो है वो 2,54,197 पहुँच गई है मौसर विभाग के मुताबिक देश में पश्रिमी विजोप के सक्रिय होने का सर्फ कई राजियों में बारिस के रूप में देखने को मिल सकता है विभाग के मुताबिक अगले 24 गंटों में दिल्ली, पंजाब, हर्याना, हिमाचिल प्रदेश, उत्राखन, उत्रप्रदेश, राजस्थान, पश्रिम बंगाल, उरिसा, बिहार, 36 गड़, केरल, जमु कश्मीर, करनाटक, असम, मिघाले और जार्कन के कुछ हिस्सों में ब अधियम दर्जे की बारिज के साथ मेग, गर्जन और वर्जपात की संभावन अजताई है, इसके साथ ही विभाग ने राची के लिए यलो अलर्ट जारी किया है, मंगलवार को भी मौसम विभाग के द्वारा दिन में कई बार वर्जपात का अलर्ट जारी किया गया था, वहीं पिछले 24 घंटों के दोरान राजी में कई अस्थानों पर हलकी से मध्यम दर्जे की बारेज रिकॉर्ड की गई।